नमस्ति, मेरा नाम है लाली मा और आप देख रहे हैं दी लललन टॉप बॉलिवोड एक्टरेस जरीन खान को लोग उनके वजन और लुक की वजह से हमेशा टोकते टाकते रहते हैं लेकिन उन्हें इन चीजों से कोई फर्क नहीं पड़ता बलकि उनकी इस तरह की आलोचना करने वाले लोगो को वो सीधे मो सुना भी देती हैं लेकिन लोगो की एक गंदी आदत है बास नहीं आने की उन्हें जहां मौका मिलता है अपना कारेक्रम चालू कर देते हैं इस बार भी कुछ वैसा ही हुआ जरीन ने अपनी एक फोटो इंस्टाग्राम पर शेयर की और ट्रोल आर्मी एक्टिव हो गई लेकिन अपने पाओं पीछे खीचने की बजाए जरीन ने उनकी बोडी शेमिंग करने वालों को धंग से समझा दिया क्या है पुरा मामला हम आपको बताते हैं जरीन इन दिनों उदैपुर में हैं उनकी एक फिल्म आ रही है अकेले हम अकेले तुम उसकी शूटिंग निप्टा रही है फिल्म को हरीश व्यास डाइरेक्ट कर रहे हैं हुआ ये कि तीस अगस्त को जरीन ने इंस्टाग्राम पर अपनी एक फोटो अपलोड की इसमें उनका पेट नजर आ रहा था बस ये फोटो अपलोड करने की देरी थी कि सोशल मीडिया वाली जंता मोरल पुलिसिंग में लग गई कुछ ने ज्यान देना शुरू कर दिया तो कुछ ने उनकी बारी में भद्धी बाते करनी शुरू कर दी और फिर आते हैं कुछ महालू भाव टाइप के लोग जो सीधे बोडी शेमिंग पर ही उतर आए पहले आप जरीन का वो पोस्ट देखिए जिस पर इतना सारा बवाल कट रहा है एक भाई सहाब ने लिखा कि जरीन का पेट देखकर उन्हें उल्टी आ रही है तो दूसरा उनसे भी एक कदम आगे निकल कर जरीन से प्रेगनिंसी के बारे में सवाल करने लगा और एक यूजर ने तो उन्हें पेट पर भी मेकप लगाने की सलहा दे डाली पहले तो जरीन ने इन्हें इग्नोर किया लेकिन जब पानी सिर से उपर जाने लगा तो उन्होंने इन ट्रोल्स को सबक सिखाने की ठानी उन्होंने फोटो पर कमेंट कर उनके बारे में उल्टी पुल्टी बाते लिखने वाले यूजर्स का स्क्रीन शॉट लिया और अपनी इंस्टा स्टोरी पर शेयर कर दिया इंस्ट्रे स्टोरी पर ये चीज शेयर करने से जरीन को फॉलो करने वाला हर शक्स उन ट्रोल्स की इस हरकत को देख सकता है यहां मामला फाइनल कर जरीन ने एक नोट लिखा जिन लोगों को ये जानने में दिल्चस्पी थी कि आखिर मेरे पेट को क्या हुआ है ये उनके लिए है ये 50 किलो से ज्यादा वजन खटाने वाले इनसान का नेचुरल पेट है अगर इसे बिना फोटोशॉप और आपरेशन के रखा जाए तो वो ऐसा ही दिखता है मैं उन लोगों मैंसे हूँ जो सच्चाई दिखाने में यकीन रखते हैं छिपाने की बजाए मैं अपनी खामियों को गर्व से गले लगाना पसंद करती हूँ जरीन खान इकलोती या पहली सेलिब्रेटी नहीं है जिनके साथ सोशल मीडिया पर इस तरह का बरताफ किया गया है जरीन से पहले ऐसा मंदिरा बेदी, अमिशा पटेल और उर्मिला मातुनकर जैसी एक्ट्रेस के साथ भी हो चुका है और उन लोगों ने भी चुप रहकर सब कुछ सहन करने की बजाए जवाब देकर इन ट्रोल्स का मोबंद किया है उमीद है कि जरीन का ये पोस्ट इस तरह के लोगों के दिमाग के पूर्जे कसने के लिए काफी होगा इस वीडियो के बारे में और इस स्टोरी के बारे में आपकी क्या राय है आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अगर ये वीडियो आप फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को लाइक करें अगर इससे आप YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन भी क्लिक कर दे ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अप्लोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुचे इसके अलावा हमारा एप भी प्ले स्टोर में हैं आप उसे भी जाकर डाउनलोड कर सकते हैं थैंक यू